हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। साथ ही साथ आपको एक मूवी आपने देखी होगी Mimi, उन्होंने बहुत सारी बातें ऐसी की हैं जो कि आपको surrogacy की तरफ आपके मन में एक क्वेश्चन ज़रूर उठा देती हैं। मेरे मन में ये क्वेश्चन आया तो मुझे लगा कि अपने सब्सक्राइबर, जो कि मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो कि रेगुलरली मेरी प्लेलिस्ट जर्नी टू पेरेंटहुड देखते हैं, तो उनके लिए भी ये वीडियो और ये फिल्म जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। अगर मान लीजिए कि आपको काफ़ी ज़्यादा साल हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों के साथ अगर आप जूझ रहे हैं, आपको कंसीव करने में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, डॉक्टर्स भी आपकी आईयूआई ट्राई कर चुके हैं, आईवीएफ भी ट्राई कर चुके हैं, तो आपके मन में लास्ट ऑप्शन यही आता है कि क्या आपको surrogacy ट्राई करनी चाहिए या फिर नहीं ट्राई करनी चाहिए। तो ऐसे केस में मैं बता दूं कि surrogacy इंडिया में लीगल है, इसे किया जाता है, ये कोई दुनिया के ऊपर की चीज़ें नहीं है, बल्कि ये सही है। आप इससे आराम से कंसीव कर सकते हैं, लेकिन कंसीव आपके अंदर नहीं बल्कि आपका बेबी कहीं और कंसीव होगा, लेकिन बेबी आपका ही होगा। अब हमारे समाज की एक मिथ देखिए क्या होती है कि अब जब कोई थर्ड लेडी इन्वॉल्व होती हैं तो उनके मन में ये सवाल होगा कि उनके गर्भ में है तो बेबी उनका ही होगा, जबकि ऐसा नहीं होता है। जो पत्नियां रहती हैं उनके एग को, जो मेल के सेल्स होते हैं, जो पति के सेल होते हैं, उसके साथ फर्टिलाइजेशन पहले ही कर दिया जाता है। और फर्टिलाइजेशन होने के बाद जो सरोगेट मदर होती हैं, जो कि पैसों के लिए या फिर किसी ज़रूरत के लिए आपके बच्चे को वो नौ महीने रखने वाली हैं, तो उनके गर्भाशय के अंदर आपके इस भ्रूण को प्लांट कर दिया जाता है और उसके बाद वो नौ महीने आपके बच्चे को कैरी फॉरवर्ड करते हैं। मदर और फादर आप ही दोनों रहेंगे, मतलब ये मन में आप ये डाउट हटा दीजिए कि ये आपका बेबी नहीं है, ये आप ही का बेबी है। भले ये अलग बात है कि वो आपके दूसरे जगह पे वो पनप रहा है, क्योंकि बहुत सारे लेडीज़ को अगर यूट्रस में प्रॉब्लम होती है, बच्चेदानी में प्रॉब्लम है, या फिर उनकी एंडोमेट्रियम में कुछ दिक्कतें आती हैं, तो ऐसे केस में बच्चा उनके गर्भ में नहीं ठहर पाता है, इम्प्लांटेशन सही रूप से नहीं होता है। तो ऐसे केस में ये सारे जो कपल होते हैं जिनको ये दिक्कतें होती हैं, तो वो surrogacy इसीलिए ट्राई करते हैं। रही बात, इस मूवी में ये भी दिखाया गया है कि जो अमेरिकन जोड़ा होता है वो इंडिया में सरोगेट मदर ढूंढता है, जबकि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। जो विदेशी लोग होते हैं उनको इंडिया में surrogacy अलाउ ही नहीं होती है। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात कि जब अगर आप surrogacy के लिए एग्रीमेंट देते हैं, यानी कि जो हस्बैंड वाइफ होते हैं और जो थर्ड महिलाएं होती हैं, उनके बीच में एक लीगल डॉक्यूमेंट बनती है, एक एग्रीमेंट बनती है, जहां पर साफ साफ लिखा होता है कि कितने पैसे या फिर कितने ड्यूरेशन, कब आप उनको कौन से पैसे दे रहे हैं, कितने किश्त में दे रहे हैं। साथ ही साथ डिलीवरी के बाद आपको उनको बच्चा आपको हैंडओवर करना होता है। तो ये सारी प्रोसेस अच्छी तरह से लिखी होती है। अगर बच्चे में किसी भी तरह की दिक्कतें आती हैं, जैसे इस मूवी में बताया गया कि अगर जेनेटिकल डिसऑर्डर आता है तो कपल उसको छोड़कर नहीं भाग सकते हैं। ये लीगल एग्रीमेंट होती है जिसको आप डिनाई नहीं कर सकते हैं। बच्चा जिस भी जैसा भी है, आपका खुद का है, वो आपको रखना ही रखना है, चाहे उसके अंदर जेनेटिकल डिसऑर्डर आए या फिर बच्चा बिल्कुल हेल्दी हो, आपको बेबी को रखना ही रखना है।
उसका आपको पालन पोषण करना ही करना है। सरोगेट मदर सिर्फ नौ महीनों के लिए ही होती हैं। रही बात, अब एक और भी सवाल आता है कि surrogacy कितना ज़्यादा सेफ़ है, कितना ज़्यादा अनसेफ है, तो ये सारी बातें तो आपकी डॉक्टर ही आपको बताएंगी। और बहुत सारी इनफर्टिलिटी की जो डॉक्टर होती हैं वो सरोगेट मदर आपको खुद से वो प्रोवाइड भी कराती हैं, क्योंकि उनके हिसाब से बहुत सारी चीज़ें वो अपने से देखती हैं। और हर चीज़ के देखिए प्रॉज भी होते हैं और कॉन्स भी होते हैं, तो ये डिपेंड करता है कि आपके साथ कौन सी चीज़ें सूट करेंगी और जैसा आपकी डॉक्टर आपको बताएंगी उस हिसाब से आप उनसे गाइड हो जाइए और उनके कंसल्ट के थ्रू ही बाकी आप surrogacy के प्रोसेस को आप कर सकते हैं। रही बात इस मूवी में ये भी बताया गया है कि गोरे बच्चे को लेके काफ़ी ज़्यादा समाज में एक हाइप क्रिएट हो जाती है और ये भी बात सही है। अगर समाज में कहीं पर भी गोरा बच्चा होता है तो लोग यही सोचने लगते हैं कि उसकी माँ ने ऐसा क्या खाया होगा गर्भावस्था के दौरान कि इतना गोरा बच्चा पैदा हुआ, जो कि कम्प्लीटली इस फिल्म में अच्छे से दर्शाया गया है। तो अगर आप गोरा बच्चा जानना चाहते हैं तो एंड स्क्रीन पे या फिर आई बटन पे गोरे बच्चे को कैसे पैदा करेंगे, देखिए इसमें तो इतना ज़्यादा सच्चाई नहीं है, फिर भी आपके कुछ 90 परसेंट कुछ आप एक्टिविटी कुछ इस तरह से करेंगे, कुछ चीज़ें मैंने बताई है जिसको अगर आप खाते हैं तो 90 परसेंट चांसेस ये बनते हैं कि आपका बच्चा कुछ एक या दो टोन लाइटर ज़रूर पैदा होगा। उसके बाद रही बात ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शंस के ऊपर भी बातें की गई हैं कि आपको फॉल्स लेबर होता है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। आपका जैसे ही आठवां महीना कंप्लीट होता है तो आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन लेना शुरू करता है, तो उससे होता क्या है कि बच्चा आपके पेल्विक रीजन में आना शुरू करता है, तो आपके जो लिगामेंट के अंदर है वो खिंचाव होने लगती है, आपके वेजाइनल पार्ट में भी दबाव पड़ती है, यूरिनरी ब्लैडर में भी दबाव पड़ती है, जैसे कि आपको काफ़ी ज़्यादा यूरिनेशन होती है और आपको पेन भी महसूस होता है। तो ये होती है आपकी ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शंस जो कि फॉल्स लेबर होती है। और लेबर पेन के बारे में अगर आप और जानना चाहते हैं कि किस तरह से आप इसकी इंटेंसिटी को कम कर सकते हैं तो एंड स्क्रीन पे एक वीडियो आएगी, ज़रूर जाके क्लिक कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि सही टाइम पे आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन कर ले तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें करनी है तो वहाँ पर दोनों वीडियो की लिंक डाल दूंगी, तो देखना मत भूलिएगा। काफ़ी अच्छी इंटरटेनिंग मूवी है, तो प्लीज़ अगर नहीं देखे हैं तो जाके ज़रूर देख लीजिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा फन लगेगा, मुझे तो बहुत पसंद आई, तो देखना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.